आप सभी लोगों को मालूम होगा कि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश में आपके विधानसभा चुनाव हुए थे और आपने देखा है कि अब सरकार का गठन हो चुका है। दोबारा आपने देखा है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में योगी आदित्यनाथ आ चुके हैं। तो योगी आदित्यनाथ की कैबिनेट में एक सरकार में एक मात्र मुस्लिम मंत्री बनाए गए हैं, danish azad ansari. और वैसे आप सभी जानते हैं इस बात को, मुझे लगता है कि कहने की ज़रूरत भी नहीं है कि बीजेपी को हिंदूवादी पार्टी माना जाता है। और इसलिए आप देखिए किसी भी राज्य में विधानसभा चुनाव हो या फिर आप देखिए लोकसभा चुनाव हो, बीजेपी मुस्लिमों को कम ही उम्मीदवार बनाते हैं। मुश्किल से एक आध अगर आपको उम्मीदवार मिल जाए तो बड़ी बात होती है, ठीक है, वरना वो मुस्लिमों को एक तरह से वोट, एक तरह से आप कहिए कि एक तरह से उन्हें टिकट देती नहीं। और उसने ये मान के बैठी हुई है कि आप देखिए कि उनका वोट हमें किसी भी हालत में नहीं मिलने वाला। नाम के लिए एक तरह से आप देखिए कि उन्हें मुख्यमंत्री या आप देखिए कि टिकट दे दिया जाता है और आप देखिए कि अल्पसंख्यक इस तरह का मंत्रालय होता है तो उसके लिए उन्हें रख लिया जाता है। तो इन्हें आप सो आप लोग दानिश, danish azad ansari को देख भी रहे होंगे, ठीक है। आज़ाद ने शुरुआती पढ़ाई बलिया से की और जबकि ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन लखनऊ से पूरी की इन्होंने। और आप देखेंगे कि उन्हें संभावित रूप से राज्यमंत्री के रूप में जगह मिल सकती है, मिल गई है। और इस बार मोहसिन रजा को मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई। अब दानिश योगी सरकार के मुस्लिम चेहरा होंगे और दानिश को मेहनत का फल 2017 में मिला। उर्दू, उन्हें उर्दू भाषा की समिति का सदस्य बनाया गया। साल 2021 में उन्हें संगठन में अल्पसंख्यक मोर्चा के महामंत्री के रूप में जिम्मेदारी सौंपी गई। हालांकि इस बार उनकी कद बढ़ाकर मंत्री पद की जिम्मेदारी दी गई और 32 साल की उम्र में वो योगी सरकार की कैबिनेट का युवा चेहरा है। लखनऊ यूनिवर्सिटी से उन्होंने बीकॉम किया हुआ है। इसके बाद उन्होंने मास्टर डिग्री क्वालिटी मैनेजमेंट और मास्टर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में किया हुआ है। और 10 मार्च को यूपी की बड़ी जीत पर दानिश अंसारी ने लिखा था कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में यह साबित कर दिया है कि हमारे देश की जनता अब जात पात धर्म मजहब से ऊपर उठकर विकासवाद और राष्ट्रवाद को सर्वोपरि समझती है। और एक बार फिर आप देख लीजिए, उत्तर प्रदेश आप सभी जानते हैं ये आपका उत्तर प्रदेश है, इसकी राजधानी लखनऊ है। और आप देखिए यहाँ विधानसभा सीटें 403 हैं, राज्यसभा में आप देखिए 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं और आपकी विधान परिषद में 100 सीटें हैं। और ये आपके योगी सरकार के एकमात्र मुस्लिम मंत्री हैं, ठीक है, danish azad ansari.